Hello guys, so this video is regarding the ESIC UDC result. कुछ दिनों पहले इसका प्रीलिम्स का पेपर हुआ था और प्रीलिम्स के पेपर के बाद ही बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी कि कब इसका रिजल्ट आएगा, क्योंकि ये फॉर्म 2019 के बाद 2022 में आया है और अच्छी खासी वैकेंसीज़ के साथ। तो काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन था कि ये रिज़ल्ट कब तक आने वाला है, कब तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये रिज़ल्ट का। तो देखिए, आरटीआई का जो रिप्लाई आया है, मेरे एक दोस्त ने आरटीआई फाइल करी थी, तो आरटीआई का जो रिप्लाई आया है उसमें ये कहना है कि जिसका जो रिज़ल्ट है, इसका जो रिज़ल्ट है वो तो अप्रैल में ही आ जाएगा। और दूसरी बात, इसका जो मेंस है, इसका मेंस भी आपका डेफिनेटली अप्रैल में ही होने वाला है। तो गाइज़, अगर मेंस अप्रैल में होने वाला है, इसका ये मतलब होता है कि कम से कम आपको 10 से 15 दिन मिलेंगे कि आप मेंस की प्रिपरेशन कर लें, क्योंकि हर एक बैंक एग्जाम में ऐसा ही होता है। बट कब आएगा प्रीलिम्स का रिजल्ट? तो देखिए, आज और कल में सबसे ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि आज और कल के बाद अगर हम 15 दिन नेक्स्ट लगाएं तो वो लगभग लगभग लास्ट ऑफ अप्रैल he count होगा। तो definitely you can expect your result today और टुमारो। गुड लक दोस्तों, बताना कि आपका रिजल्ट कैसा रहा, आप मेंस के लिए कैसे प्रिपेयर कर रहे हैं, आपके प्रीलिम्स में कितने मार्क्स आए, and good luck all of you.